तो देख अब अपना आते लेंस पर अब जैसे तुने पूरा का पूरा वैसा ही है फुद्दू बनाते हैं अपने को डरागा डरागा और कुछ है नहीं उसमें खास जितना भी मिरेर में जो तुने बता है ना अलमोस्ट सारी की सारी चीज़े वैसी यहां पर भी लगने वाली है तो अपन फंडे के हिसाब से चलते हैं ठीके तो अपनी स्टाइल में इसको करते हैं तो सबसे पहले लेंस में क्या होता है पहली बातों मैं तो बतातों लेंस दिखता कैसा है तो यह कुछ या तो ऐसा बेन सर्फेस से बना हुआ एक यंद्र ठीके तो अभी क्या हो कि यह स्फेरिकल अब देख जैसे कि यह वाला लेंस अगर मैं इस लेंस की बात करूँ तो इसमें यह एक स्फेरिकल पार्ट है यह भी एक स्फेरिकल पार्ट है दोनों स्फेरिकल ग्लास पार्ट है मतलब निक गली हुआ क्या, कि spherical part के अंदर से अपन इसको निकाल के lens बना रहे हैं, यह जो lens है अब तो अगर थोड़ा से याद करें, जो तुने mirror बताया है, अब देख mirror में basically क्या होता है, कि mirror है तो एक glass का piece अब वो mirror concave है या convex है वो इस बात से decide होता है, कि हम इसकी coating इस side कर रहे है, या फिर हम इसकी coating इस side कर रहे है, मतलब same mirror piece को हम अगर अलग-अलग side coating करते हैं, तो जो mirror का type है, concave है, convex वो अलग-अलग बन जाता है, अब lens में क्या होता है, कि हमको coating करने नहीं, अब lens में क्या हुआ कि अब अब मैं इसको थोड़ा clearly, easily समझाओ, तो lens में basically क्या हुआ, कि यह वाला जो part है, यह वाला जो part है दोनो reflecting parts है, मतलब यह R part देख सकते हैं इसके, ठीक है, अपनो को यहाँ से, यहाँ तक, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर हमने coating किये, तो यह reflect होगा, तो basically यहाँ पर reflection use में होता है, यहाँ पर होता है reflection, reflection, ये, ठीक है, तो same जैसे तुने बताया था, reflection के वारे में, यहाँ पर reflection use होता है, तो यह जो part है, याँनि कि यह जो lens है, यह होगा अपना convex lens, अब convex lens क्यों होगा, कि तो उसको ऐसा समझ ले कि, भाई, convex अपना जो mirror होता है वो कैसा होता है उसमें यह जो बाहर का ऐसे जो चम्मच जैसे जो चीज होते है बाहर का जो चम्मच का नीचे का पार्ट होता है वो नीचे वाला चम्मच का पार्ट रिफ्लेक्टिंग होता है तो ऐसे यहां पर भी देख नीचे वाला चम्मच का पार्ट ले लिए और एक प्लेन पार्ट लिया तो य्य घुक्त का इधिक है ard प्लेस लेखस तो यह प्लेन वी खोघा रोगते होंगे तेसे अब प्लेना प्लेज प्लेन पार्द फी शार में designer बाट देते हैं, बाटते निया है, समझ लेकिला हम बीच में एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं, क्योंकि अब ऐसे लिए लाइन ड्रॉ कर नहीं पाएगा, तो इसलिए हम इसको यहां पर यहां पर यह जो पॉइंट है बीच का, इसको हम ओ बोलते हैं, ओ का मतलब हो गया, बोलते हैं, एसे सीम काम यह आप करता हैं, जादे दिमाग नहीं लगाना है, जहां पर हम इसको पोल बोलते हैं एक जगे पर वहां पर हम इसको ओप्टिकल बोल देंगा और कुछ भी नहीं तो यह वाला जो स्फियर है यह हो गया second lens का यह second part का बोल सकते हम इसको और यह वाला जो है यह हो गया first part का तो ऐसे में क्या होगा कि यह जो पूरा का पूरा स्फियर जहां से हमने इस lens के part को तोड़ा है उसका जो center होता है C या C1 बोल लेते हैं उसको हम बोलते है center of curvature सेम मिरर में भी होता है ज्यादा दिमाग में लगा और वैसे यहां पर क्या हो जाएगा C2 हो जाएगा ज्यादा दिमाग लगा ने लगा तो अगर मैं एक लाइन जोड़ दो इसको तो अगेन यह क्या बन जाए कि याद कर होई principal axis तो basically इस लाइन को मैं जोड़ देता हूं तो लाइट आ रही थे दुनिया की वो उस भाई ने यहाँ पर एक जगे पर concentrate कर दी इसी के कराण अपन देखते हैं कि जब आपन इसे यहाँ पर सूरज रहता है और यहाँ पर आमें एक paper रख देते हैं तो वो paper जल जाता हूं पेपर नॉर्मल सूरज के अंदर नहीं जलता ज जो हम लेंस रखते हैं तो ही क्यों जलता है क्योंकि यह जो लेंस होता नहीं इसकी सारी के सारी लाइट को एक जगे पर concentrate कर देता है paper के उपर इसके विचार जो paper होता है उसमें से आग लग जाती है थोड़ी प्यारी से आग लग जाती है इसलिए में इसको converging बोलते है concave क को हम बोल देंगे diverging ठीक है diverging याने कि यह मुखबत के थोड़ा सा खिलाफ होता है क्योंकर यह जो raise आती है इनको मिलने नहीं देता है इनको दूर-दूर कर देता है तो यह diverging हो गया इस टैप से यह पूरा का पूरा एक diverging हो गया दूर-दूर जारी यह सारी के सारी raise इसल कॉन्वेक्स होता है वह converging हो गया तो इसका रियान रख लगए कि कॉन्वेक्स कॉन्वर्जिंग हो गया और कॉन्केव जो है वह diverging हो गया इतना समझ मैं है अब मैं बताता हूं कि अरे focus और यह सब क्या होता है कि points क्या होता है फिर मैं तो को image formation बताऊंगा तो almost सारी चीज आप से example देते हैं क्योंकि easy होता है समझाना ठीक हो रासान चीज़ों पर आम ज्यादा दिहान दे देते हैं यह हो गया optical center अब देख मैं तो को बताता हूं कि भाई convex lens कैसे काम करता है पहले तो ठीक है तो basically image formation पढ़ने से पहले convex और concave दोनों के दो फंड है simple से दो फंड है क कि यह tackle कैसे कर रहें मैं see Ronaldo दोनों का अलग अलग type होता है खिलने का वैसे convex और concave दोनों light के साथ में अलग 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 खिलते हैं ठीक है वो football के एक ही football के साथ में अलग अलग type से खिलते हैं ठीक है Convex कैसे खिलता है देख Convex अब तो याद रखना है कुछ चीज़े आद रखने है जैसे कि मैंने principal axis दता ही थी ना तो principal axis यह हो गए अपने principal axis ठीक है एक और diagram बना देता हूँ मैं ठीक है तो principal axis अब देख इसमें एक फंडा यह है basically image कैसे form करते हैं उसके लिए दो rules generally follow करते हैं कि जो ray है अब देख वैसे तो है ना तो confuse मत हो ना बहुत थारे लोग इसमें confused हो जाते हैं कि क्या यह एक ही रह आ रहे है नहीं rays infinite आती है मतलब यह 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 सब जगे से रह आ रहे है मतलब यह से कि अगर मैं तो को थोड़ा चितर के बता हूँ जिसके कराने चले बिगड़ जाएगा बड़ चल मैं इधर थोड़ा ड्राइंग के बताता हूँ कि क्या rays सिर्फ यह आ रहे है नहीं rays ऐसी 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 rays तो सब जगे से आ रहे है भई लाइट तो चारो तरफ से आ रहे है इसके उपर इधर से भी आ रहे है इधर से भी आ रहे है इधर से भी आ रहे है पर चूंकि हम इन सब को बैठने समझने तो बैठने सकते है इसले हम समझने के लिए दो rays उठा ल कि यह जब parallel to principal axis होती है, तो यह यहाँ पर ऐसे चली जाती है, तो इसको रेफर कर सकता है, यहाँ बस इसमें लाइट वापस नहीं आती है, इसमें कभी भी light ray वापस नहीं आती है, क्योंकि इसमें कोई coating तो है नहीं, जिसके टकरा के वापस है, यह तो पुरा का पुरा transparent है, इसमें चलती जाएगी, चलती जाएगी, चलती जाएगी, तो इसमें reflection होगा, reflection होगा, मैं बता चुका हूँ पहले भी, यहाँ पर light आई, ऐसे चली गए, ठीक है, अब तो जो अमको का बता चला है, कि जितनी भी lights principal axis से parallel आती है, वो हमेशा एक ही point पर मिलती है, ठीक है, चाहे वो parallel यहाँ से हो रही हो, यहाँ से हो रही हो, वो मिलके यहीं आएगी, ठीक है, अगर मैं इस ray को यहाँ भी मान लू यह जिस point पर मिलती है, उसको हम बोलते है focus, तो उसको हम बोलते है focus, ठीक है, तो focus concave mirror में भी होता है, convex mirror में भी होता है, same यहाँ पर भी हमारा focus का funda क्या है, कि focus वो point अगर definition पूछ रहा है, तो focus वो point है, जहाँ पर principal axis के parallel सारी rays एक point पर, जिस point पर meet होती है, उसको हम focus बोलत पर है, अब देख mirror के case में, जो mirror के case में, जब एक light रहे, पोल पर टकराती है, तो वो same to same angle पर चली आती है, तो यहाँ पर थोड़ दिमाग लगा, और मैंने क्या बोला कि भाई, इसमें light वापस तो आने रही है, तो क्या होगा यहाँ पर, अगर light ऐसी आई, और इसके हिसा जाती है, तो अगर मैं इसको R2 बोल लाता हूं, तो R2 में क्या हो, कि भाई, दूसरी जो रहे हम चुनते हैं, वो ऐसी चुनते कि जो optical center से पास हो, ताकि उसमें कोई deviation नी हो, वो ऐसी कैसी सीधे निकल जाती है, ठीके, तो image formation के लिए हमने दो rays कौन सी चुनी, एक तो वो ज जो कि optical center से पास होने वाली होती है, ठीके, इन दोनों फंडों पे हम पूरा image formation complete कर देंगे, ठीके, दो चीज़े समझ में आगे ना तो पूरा image formation समझ में आगा, अब देख, अब मैं तो बताता हूं कि एक हम बड़ा सा, अब इसमें cases होते हैं, बहुत सारे cases होते हैं, और same अब देख, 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 जैसे यहां पर यहां पर यह वाले case में, इस point पे light rays focus आई, तो इसको हम बोल देता है F1, ठीके, यह focus हो गया, एक तरह से, क्योंकि देख, अगर मैं इस side से फिकता lights, तो यह यहां पर ए जोडबा-जोडबा है, तो अगर मैं यहां से fake ता, तो इस side है, तो इसको मैं F2 बोल देता है, इसलिए हमने इसको F1 बोल देता है, तो F भी बोल सकता है, बट F1 इसलिए बोला है, क्योंकि भाई, दो focus होते है, एक यह वाले part का focus हो और एक यह वाले part का focus, तो अब जब यह F1 है, तो यह जो O F1 distance है, O F1 है, अब अगर मैं यही distance को फिर से यहां पर रख दूँ, यह, तो अगर मानले कि यह पूरी के पूरी distance है, यह focus तक के distance अगर मानले F1 है, यह distance O F1 equals to F1, O F1 यानि के line के length क्या है, length क्या है, F1 है, तो अगर मैं एक point लेता हूँ जो कि 2 F1 पे है, तो देख, F1 point था, यहां distance, यहां तक के distance F1 होई, तो मैंने एक और point ले लिया, जो कि 2 F1 पे हो गया, same मैंने इधर F2 थी, तो इधर मैंने 2 F2 पे ले लिया, ठीक है, समझ में आ गया, अब देख, diagram कैसे बनाते हैं, बता देखो, क्योंकि diagram बहुत important है, तो हमेशा अपनों को बहुत ज़रूरी है, क्योंकि image formation में समझ में आएगा, कि 2 F1 हमने क्यों लिखा है, क्योंकि इसका भी बहुत एक महत्वपूर्ण योगदान होता है, same यहां पर, अब यह जो distance थी, O F1, यही O F2 हो जाएगे, ठीक है, तो यह F2 हो गया, और यह point हो गया, 2 F2, ठीक है, अब एक चीज़ बहुत important है, कि तुझे arrow मार करना बहुत ज़रूरी है, कि लाइट कहां से और कहां गरी, वरना को किसको समझ में कैसा है, कि कहां से आ रहे हो, ऐसे कहीं भी उठके चल दो, अच्छा लोड़ी लगता, डाट पड़ती है, इसले हम इसको S-Type से लेबल करेंगे, तो यह तो को समझा है, सेम कॉनके लेंस के टाइप में भी करेंगे, अब यह तुझे फिगर जो है न, इसको तीन चाप और देख लोगे न, तो को बिल्लकुल कंटस हो जागा, दिमाग में बैट जाएगे, कि अच्छा यह ऐसा ऐसा है, तो बेसिकली तो याद कर रखना, अप् टिकल सेंटर याद रखना, ओ, एफ़ण याद रखना, टुओ याद रखना, टौर इफबन तो अपना पता चल जाएगा, एफटव याद रखना, टू एफटू पू पही पता चल जाएगा, ⁨ि yn आप साल में, पान लेंक्त, पimerkollकुल सही बात है, कॉनक्ट हे में यह गई डाइवर्ज हो के अब इसमें मैं तो को समझाऊंगा आगे चलके कि डाइवर्ज होने का जा कर एक्चुली आते पीछे के साइड में आप इसमें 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 अब चलापना आया था इमेज फॉर्मेशन के उपर ठीक है सिंबल सी चीज है कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कॉन्वेक्स केस नंबर वन ले लेता हूं मैं केस नंबर वन हो गया यह हो गया हमारा कॉन्वेक्स लेंस अब देख केसे कैसे हैं मैं तो को बता दता हूं कि केसे क्या क्या हो रहें ठीक है पहले तो मैं तो को डाइग्राम वरना ते को पता किसे लेगा कि लाइन जो रेव तर्न का से हो रही है यहां से तो यहां से तो टर्न करना इसलिए यह वीच वाल लाइन भी ट्रॉ कर देना एक object उठा है आपन ने उस object के साथ ही खेल रहे हैं तो basically किया कि आपन ने कि जो object उसके अपन अलग-अलग position में रख और यह देख रहे हैं कि अलग-अलग position पर रखने पर उसकी image कहा बन रहे है तो मैं पहली बार तो object को इसके इदर रखूँगा 2F1 और infinity मतलब जहां तक भी जाना हो तो 2F1 के इदर रखूँगा एक case में इन दोनों के बीच में रखूँगा एक case में इसके उपर इससे समझगे ठीक है वनना तो इससे सबीच पर देख तो इससाइट पर थाया है कि इससअध से लाना जबता इसाइब आए है इधर से इधर आना वे must feel आती है अब देख पहला केस, पहला केस मान ले, पहला केस ही हो कि मैंने तो बता तो कि फंडा चलने के सवाल है, फंडा कुछ ऐसे चलेगा कि हम अबजेट को यहां से दिरे दिरे पास में लेके आएंगे और देखेंगे कि इमेज इसकी कहां बनती जारी है, ठीक है, तो पहले तो हम अब यहां से स्कार्ट करता है, तो इस से स्कार्ट कर hello Baptist, बेखेंगे की इमेज कहा बन रहा है तो जब मैं इस से स्कार्ट करता हूं, मान ले कि में से न्फिनिटी से स्कार्ट कररा हूं, ठीक है अब मैं इंफिनिटी कह कितो और बहुत बुर निया तो इसके इंफिनिटी का मजलब कि तो आम मेरी आवे रखके और यहां पर इमेज डूंड रहा है एक कंसीडरेबली फेरली गूड अमांट हमने दूर रख दिया तो इसको इन दोने के बीच मा अबजेक्ट रखेंगे तो इसकी इमेज कैसे बनेगी तो दिरे दिरे जब इंफिनिटी पर हम चेक करेंगे फिर इसको हम 2F1 याने कि याला जो पाट है यह जो पॉंट है इसके थोड़ा से दर रखके ट्राए करेंगे और अबजेक्ट को फिर इन दोनों के बीच मा अबजेक्ट रखेंगे फिर में सारी सारे पर्लेटू प्रिंसिपोल एक्सिस आ रही है तो यह कहां मिलेगी यह सारी यहां मिल जाएगी ठीक है तो अब क्या हुआ कि यह जो अब मैं तो को अगर केस में तो अबजेक्ट जब मेरा इंफिनिटी पर था तो इमेज जो बनी वो बनी फोकस पर है दूसरी होती है मानले कि यहां इंट्रसेक्ट होई तो मैं फ्रिंसिपल एक्सिस और इस इंट्रसेक्शन पॉइंट के बीच की डिस्टेंस को इमेज की लेंथ बोलता हूं यह इमेज की साइस बोलता हूं इस केस में भाई यह इमेज तो बिलकुल लेट वे बनी है तो इसका मतलब यह जो डिस्टेंस होनी थीं तो बिलकुल यह एंपर हो गई ठीक है यह यह इस तो रहे है नी बस से थोड़ा आपट हो गया तो इस केस में एक पोइंट साइज भॉजेट बझन उबनता है इसको पॉइंट साइज भी बहुँ सकते है धियर थिपाईले बहुत सकते खित्य के यह सीधा है यह उल्टा है तो यह इनवर्ट है अगर आपजेक्ट यह इमेज है तो यह इनवर्टेड होगई वह यह क्योंकि यह इल्टी है ठीक है और real का मतलब हो ही कि हम इसको screen पर optain कर सकते हैं तो how में तो देखने सकता है कि भाई यह race comment होगी है ऐसा how में तो दिखेगा नहीं तो यहाँ पर तो basically practically तो यहाँ पर एक screen लानी पड़ेगी वो screen परदा हो सकता है या फिर कुछ भी हो सकता है वो तो यहाँ पर लानी प करेंगे अब हम object को 2F1 के थोड़ा सा ही तर ले लेंगे मतलब इसको beyond 2F1 बोल सकता है ठीक है तो यह दूसरा case हो गया beyond 2F1 इस case में क्या होगा देहां से देख में इसको थोड़ा से drop करता हूं इस case में इसा होगा कि मैंने यह principal axis से जा रही थी तो कहां से जाएगी फोकस हो दूसरी हमारी आरी तो optical center से तो यह ऐसी ऐसी चुप चाप निल जाएगे बिना कुछ बोले ठीक है तो इस case में तो guess कर क्या हो सकता है अब मैं तो इस जादा guess पर दूँगा नहीं बट basically होगा क्या कि जो उन्हों जो raise है वो कुछ इस point पर meet करीगे ठीक है यह जो point है अब य shift को beyond 2f1 रखते हैं तो image हमेशा f2 और 2f2 के बीच में बनती है अब अगर size की बात करें तो देख 2f1, 2f2 अब 2f2 के अंदर है और यह जो image, जो object था यह 2f1 के बाहर था तो इस object की size बड़ी थी और यहाँ पर अगर तो image की size लेगे को तो image की size छोटी है although यहाँ पर figure मैंना अच्छे से हैसा बता है नहीं बठा 2f2 की size है यानि की इस जो image की size है वो छोटी होगी तो यह क्या हो जाएगा की एक diminished image है diminished image है या छोटी image है smaller than object smaller than object अब दो चीज़े तो हमेशा किवल एक ही case में चीज़ेंज होती है अब बाकि सारे cases में convex lens के case में image है रियल और इंवर्टे ड़हती है अब देख दूसरा case होता है कि मैंने तो कहा होता है कि दिरे-दिर मोब्जेट को पास लाते आ रहे हैं अब तो एक है ना बहुत ही must pattern observe करेगा इसमें तो हुआ ऐसा कुछ कि यह O है यह F1 2F1 F2 2F2 अब दूसरा case क्या हुआ कि भाई एक तो था beyond 2F1 अब मैं क्या घरता हूँ अब मैं object को यहां बठा देता हूँ 2F1 के उपर ही बठा देता हूँ अब देखते कि क्या होता है तो अब जब मैं मानले एक रह हमने याले ले ले ली parallel to principle axis तो हम यह observe करेगे कि यह जो रह है यह focus से पास होएगी हमेशा ठीक है ऐसे निकल जाएगी दूसरा मैं optical center से पास होने वाली एक रह ले लूँगा जो कि बिना deviate होए निकल जाएगी ऐसी कैसी अब जब तो इसको observe करेगा कि यह दोनों जो rays हो कहां meet हुई तो यह इस point पर meet हुई और यह point का है 2F2 वाला तो यह जो image हो गई यह यहाँ बन गई ठीक है तो अब जो object था और जो image थी तो जब object को हमने 2F1 पर रखा तो image भी अपने 2 2F2 पर बनेगी ठीक है जब मैं object को यहाँ पर रखूंगा तो image भी यहाँ पर ही बनेगी 2F1 पर रखा तो 2F2 पर बन गई size के अगर हम बात करो तो size दोनों का equal है देख ध्यान से देख देख दोनों का size equal है क्योंकि दोनों same distance बनी होई है तो equal size के तो ना तो यह magnify होई ना तो यह diminish होई real है ठीक है क्योंकि इसको screen पर obtain करेंगे हाँ में तो दिखेंगे नी और inverted है ठीक है उल्टी भी है यह सी सीधी थी यह उल्टी होगी ठीक है यह होगा 2F1 पर रखना लगे अब देख मैंने तो होता है कि हम धीरे धीरे इसको इसे pass लते आएंगा object को पहले हमने यहाँ रखा बीच में अब हमको examine करना है कि image कहां बनने वाली है तो again मैं वही principle एकसे से pass होने वाले एक ray ले लूँगा जो कि F2 के पास जाएगी अब although तो scale से बनाएगा डाग्राम तो काफी अच्छे बनेंगे तो अब देख 2F1 और F1 के बीच में जो object है तो image कहां बनेगी एक तो मैं इसको simplify करने के लिए 2F भी लिख सकते हैं अब यह हमको क्योंकि हम दोनों साइड ले रहे हैं इसलिए 2F2 लिखते हैं तो यह object image object के क्या हालते है यह 2F1 और F1 के बीच में था image कहां बनी beyond 2F2 same अब मैं अगर size की बात करूं तो object के size अगर मैं size की बात करूं तो image के size तो यह वैसे वैसे यह बड़ा होते जा रहा है तो जब भी 2F1 और F1 के बीच में होगा और image जितनी image दूर बनती जाएगे ना उतनी image एक तरह से मालने कि तो बड़ी होती जाएगे अब देख 2F1 और F1 अब देख यह distance बढ़ाबर है इन दोनों के distance बढ़ाबर है तो अब जब तो cases को आपसे देगे ना तो तो को और समझाएगा enlarged होगे real है invert है ठीक है यह चीज़े यह याद रखना यह nature of images में पूछते है और जब numerical solve करते हैं तो भी यह चीज़े बहुत काम आती है तीसरा case guess कर कहा हो सकता है infinity पे लिया फिर यहाँ पे लिया फिर यहाँ पे लि अब देख यहाँ पर रहने बहुत ही खूपसर से चीज़ हुई यहाँ पर क्या होगा कि यह जो दोनो रिफ्लेक्ट या रिफ्रेक्टेड रेज जो यहाँ से गई एक तो focus से पास हो यह दूसरी जो optical center से पास हो कि ऐसे कैसे निकल गई यह दूनों रेज एक्चुली में बहुत दूर जाके मिलेगी मतलब यह यहाँ पर नहीं मिलेगी बहुत दूर जाके कहीं कोने में ऐसे ऐसे करके यहाँ पर कहीं बहुत दूर मिलेगी तो इससे होगा कि जब बहुत दूर मिलेगी तो यह जो image है जब यह बहुत नीचे है ऐसे दूर बनेगी तो इसका मतलब जोड़ से इसको इसे magnification glass से देखते ना उस type से बहुत जादा highly magnified रहेगी दूसरी आते है कि वो ही रहेगी कि safety बात है real inverted रहेगी ठीक है और inverted रहेगी क्योंकि real image is set बनेगी और बहुत दूर बनेगी highly magnified रहेगी और जो image है वो कहाँ बनेगी अगर पोजिशन पूछे तो यह हम बोलेंगे infinity बनेगी ठीक है क्योंकि काफी दूर है तो इसले हम बोलेंगे कि infinity बनेगी तो यह हो गया हमारा वाला case जिसमें object जो है फोकस के ओपर है अब जसे तूने बोला कि दीरे दीरे object जो है वो पास आता जा रहा है तो पिछले case में F1 पर था तो इस case में शायर ओर F1 की बीच में होगा करेक्ट है जाता हूं थोड़ा और अच्छा लिए ठीक है मैंने तो वही काम किया पर हमको तो बहुत है यह race जो है यह actually diverging है मतलब यह ऐसे दूर जा रही है अब दूर जाना है कभी इस साइट तो मिलने सकती तो हमने इसमें थोड़ी कलागारी गड़ी देख मैंने का क्या यह जो रही है यह जो रही है अब यह एक ही case असले को याद रहा जाना को दिक्कत नहीं मैंने इसको पीछे कीचा अब क्या हुआ पीछे कीचने के बाद यह जो यहां पर point पर दोनों intersect हुई दोनों race तो यह अपना object बन गया अब इस case में देख के object भी उपर की साइट भी बन रहा है तो यह object जो है यहां पर यह पहला ऐसा case है जिसमें object inverted नहीं है यह erect है, erect का मतलब वैसा का वैसा ठीक है यह upright भी बहुत सकते हैं क्योंकि यह उपर की तरफ है अप है तो upright भी बहुत सकते हैं तो basically इस case में ऐसा होगा कि हमको screen की जरूत नहीं पढ़े कि देखने के लिए अपर डिरेक्ली देख सकता है तो फ्रेक्टिकल जब तो देखे गा ना लैब में कभी तू गया तो जब तू लैब में जाएगा और इसको देखे था तो जाओ तो लैपने ज़ेगा तो यह ने लिए कि कांच जीएगा जैसा मको mirror में दिखता है ना विससे तेको कांच जा इमेज हमेशा इस साइड ही बनेगे, और तीसरी चीज है कि यह वर्चुल और इन्वर्टेड नहीं, यह एर्रेक्ट होगी, ठीक है, यह हो गया, तो अब देख, अगर मैं तो इसके सारे के सारे कैसे समराइस करके बताऊं तो तो तरको एक चीज़, बस वज़ लास्ट वला क जिसमें हम फोकस के भी पास में रखते हैं, उस केस को छोड़के, बाकिस सारे केसे में यह जीज़ फॉल्व रही है, जितने पास हम आये, उतने दूर तुम चले गए, जितने दूर तुम याने की इमेज चले गए, कैसे, भई देख, इसको मैं फिर से यार यह बार बार ड जिवन में के अशी हम वे हैं, जीज़ नम ऐसा हो जाता हुई- कभी ओई, गगी। जब मैं उपज़क खोड़ा पास में यह इन दोनों के बने गचि गए, तो बही हुचा है, एन दोनों के बीच में बने खोड़ुआ के लिए लिए, ब्ढही है. इमेज हैं निख के रही ह ठीक है, और वोड़ी होते होते हैं जब मैं इसको एक लिखाया है अब यह साइज इतको अब मुद बोलना कि बड़ा को रहा है मतलब रहा है ठीक है मैं अलग-अलग था कि अलग-अफ़ील आई अलग-अपजेक्ट से इसले बता रहा हूं मानले कि मैंने F1 पर रखा तो यह थोड़ी और दूर चलेगी इसके बाद का केस अलग है बट यहां तक जब तो अबसर्ब करेगा कि जितना पास यह आते जा रहा है उतनी ही दूर इमेजर इससे चली जा रही है ठीक है? तो अबजेक्ट जो है तीनलों के बीच में आधा रह जो अब रहा है और तो वह दो पी Nord西 माता ना मिम्हेर्ए एब माते हैं ओंकेवलेंस के ओकर ऌह कल पास ओका अब ओंकेवलेंस के बाथा आपने लंज के गईस सिंपल है जरूं फिर ना जया हमने बहुत केसे से ना 10-15 मिट लिख ले एक बार है ना केसे लिख ले इमेज ऑबजेक्ट की टेबल बना ले तिरको इतना सही आध होगा कि तिरको कभी याद नहीं हो और यह जो फॉर्म रहता नहीं जो मैंने बनाया था कि जितने पास हम आगए उतने दूर तूर तूम चले गाए यह यह जो इंफिनिटी पर तो पिछले केस में हो तो इजो इसकी जो रेस हैं वो फोकस पर यहां पर यह महबद काम कराते हुए रेस को उदर डाइवर्ज कर दिया इसने पर image कैसे मिलेगे, अब देख, image का funda हम भो ही लगाएंगे, जो कि हमने convex lens के case में तब लगा था, जब object हमारा, focus और O के बीच में था, इन दोनों के बीच में था, यहाँ पर हम क्या लगाएंगे funda, यहाँ पर हम इन race को पीछे की तरफ कीज देंगे, ठीके, पीछे की तरफ किया, ठीके, तो जब भी race parallel to principle axis आ रही थी, तो यह चली तो इदर गई, मतलब practically इदर गई है, actual में, ठीके, यह होगा real, really यह इदर चली गई, इस साइड तो हम इसको कीच के लाएं, कीच के लाएं मतलब यहाँ पकड़ कीच लाएंगे, हम ऐसा समझ रहे हैं, अब apparently ऐसा ल कीच लेता है, तो उससे क्या होता है, कि it appears to converge at f1, ठीके, convex के case में, वो f1 पे converge हो रही थी, पर concave के lens में, वो f1, sorry, f2 था, इस साइड न, पर concave lens में, f1 पे ऐसा appear हो रहा है, कि यहाँ पर converge हो रही है, ठीके, appear हो रहा है, इसका मतलब क्या हो, थोटा सा दिमाग लागा, जब वो actually neat हो रही थी, तो हम उसको real image बुला रहे थे, और convex के lens में, जब हम इन इसको यहाँ पर रखा, तो हम उसको virtual image बना रहे थे, क्योंकि हम उसको virtually ऐसा assume कर रहे हैं, तो हमेशा concave lens के case में, concave lens के case में, हमेशा virtual image बनेगे, यह कभी विचारा real बना ही नहीं सकता, हमेशा virtual image ठीक है, अब इस case की बाद संदो, तो जब object infinity पर था, तो image कहाँ बनागी, इस एक से, f1 पर बनागी, इसके लिए हमको क्या कैसे screen की जरुवत है, नहीं, screen की जरुवत कैसे हो, क्योंकि अब जब इस side बनागी, तो screen की जरुवत होती है, अब उसी side बनागी, same side बनागी, तो तो बार बार कंपर इस बनागी, तो दिमाग में बैठ जाए, कन्फूज मत होना बस, एक बार टेबल बनागी, तो समझ मा जाएगा, तीसरी चीज, अगर मैं size की बाद करो, तो size बड़ा था, और चोटा होगे, तो इस बिख रहा है, तो ये होगे diminished, ठीक है, और चोथा, मै प्रास, एतना ही है, एक और केसे बस कौन केप में हो समझ ले, अपने आप चीज आवाज कर रहे हैं, मेरे घर में बहुत आ गया है, दूसरा केस क्या मान ले, दूसरा केस मनने है, मानला है, कि वही, फोकस के इधर है, अब इस केस में क्या होता है, कि जितने भी बाकी केस इ थोड़ा सा इधर मानने कि यहां पर रखते हैं, ठीक है, तो beyond, तो अगर object को infinity के लावा, कहीं भी थोड़ा पास में रखेगा ना, तो same case ही follow होगा, इसमें इसले दो ही case सोचते हैं किया हुआ, क्या हुआ, सेम चीज़ करी, डाइवर्स वा, पर पीछे की ही चातो ही focus पर आगे, दूसरा क्या है, क्या हमने optical center पर पास कर दी है, ठीक है, मैं optical center पास की, तो क्या हुआ, कि optical center से जब मैं इस ray को, अब ये actually ray is set जा रही है, अब इसमें समझे है, अब तेक्निकली तो मैं इसमें डॉट डॉट इसको पर लगा नहीं सकता, क्योंकि आना तो is set ही है, अगर मैं इदर से वापस पीछे की चुतर आईगी तो ये, अब ड इसका मतलब क्या है, दिहान से देख, अगर मैं तो फिर से object और image के बीच में compassion बताता हूँ, तो मैंने कहा रहा था इसको भई या, मैंने कहीं भी रख दया है, 2F1 के आसपास है, अभी मैं मैं मान रहता हूँ, 2F1 से F1 के बीच में, image का बनी, इस case में image हमेशा, optical center और focus के ब image भी आसी बनी, ठीक है, तो ऐसा हो गया, same side उपर है, same side है, object भी, image भी side है, और जो कहां पर बनी, where, तो ये, इन दोनों के बीच में बन के, size इसका हो गया, small size, बस, खतम, इतना ही है बस, तो बही, image formation में totally इतना ही है, ठीक है, तो अब देख, formula में क्या है, जैसे अब ये भ 1 upon f, 1 upon f, equals to 1 upon v, plus 1 upon u, ये था हमारा mirror के case में, lens के case में क्या हुआ, lens के case में क्या हुआ, lens के case को इतना याद रख ले, कि 1 upon f, equals to 1 upon v, minus 1 upon u हो गया, ये formula याद कर ले, और तेरी सारी परिशानियां हल हो जाएगी, ठीक है, same अगर, magnification की बात करूँए, तो lens के case में क्या होगा, lens के case में भी same रहेगा, बस ये, जो minus के sign थी, ये हट जाएगी, ठीक है, तो जहाँ mirror के case में plus था, वहाँ minus आगया, और यहाँ पर जहाँ minus था, वहाँ plus आगया, ठीक है, यहाँ पर कोई sign नहीं, तो ये दोनों जो formula है, बस यही है, जो की है, इस g1 म सकता है, ये भी एक चीज है, जो कि या रखने, वी क्या था, वी अपनी थी, अब वी और यू क्या है, same होगी है, वी याने की distance of image from optical center, ठीक है, ये image बन रहे मान ला, यहाँ पर है, तो ये distance होगी, और ये होगया, ये, objective distance, ठीक है, तो ये objective distance होगी, वी image distance होगी, तो ये जो फॉर्मूला है, ये कुछ ऐसा बन गए, m equals to hi upon h, याने के magnification equals to height of image upon height of object, equals to distance of image upon distance of object, बस, खत्म, अब देख, इसमें छोट इस चीज तो नहीं ध्यान रखने है, ये तुझे चीज ध्यान में आवे, ये जिन चीज वियाद कर ली, फिर तुझे numericals फार रने से कोई नहीं र इन सब में confusion होता है, इसको clear करने के लिए में एक सही साथ चीज लेका आया हूँ, वो है कि तुझे ये plane मानना है कि ये lens है, लेंस के right side में, अब convention कुछ भी ले सकता तेरे साब से, बड़ confuse ना हो, इसलिए ये ही मान के चल कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेंस बीच में है, तो जो भी चीज लेंस के right side में है वो सारी positive, ठीक है, और वैसे हमको right ऐसा positive से feel दा है, right से हमको positive vibe जाती है, जो भी चीज लेंस के left side में है, वो क्या बजाएगी, negative, ठीक है, जो भी चीज लेंस के उपर है, वो हो गई positive, जो भी चीज लेंस के नीचे है, वो हो गई नेगेटिब ये चीज भाई तू इसका स्क्रीन शॉट ले ले इसको याद रख ले मैं तो जाद फोकुस नहीं कर सकता ये बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है अब देख अब मैं आता हूँ किसी भी एक सिंपल से फॉर्मूला पर ठीक है अब ये रख नण से इसको ठीक हाँ एकच्वाट 10.3 अब तेको इसके निउमरी को सॉल्च करने की कला होथिये एक twogue को सुल्ब करना और एक हताँ कला ठीक है मैं बाकिया नहीं वता हूँँ कला falta कला क्या होती कलां से सींपल से होती है जितना गीबं दया उतना लिख लो, कोई शर्मान ना बात नी, थेख, NCA डिव ऐसी कर रहा, कोशन है, कॉशन ना, कॉशन है, कॉनकेव लेंस और फोकल लेंस और फिफ्टीन सेंटीमेटर, रूख, क्या मिल लाए है यहाँ पर, लेंस कॉंसा है, कॉनकेव, फोकल लेंस 15 होती है वो हमेशा है याद रख याद रख कि कॉन्वेंख्स के case मेंए फोकल लेंध भॉज अब यह पता चल गया कि भाई यह माइनस 15 है ठीक है अब तो यह मत बोने कि वह इसा नहीं होता यह बस रेफेरेंस के हिसाब से मान रहे हैं ठीक है तो एफ हो गया हमारा आप तक की वाई यह बस रुट गया है ग्या पक्या होने फॉट पीजोड के दाना चीजिए अब देख अपको यह फांड करना है सो देगों मेंजेट 10 cm बशनलेंस V ρाव एक्वार इक्वार टू 10cm अब देख 10 cm अब देख। अब सिफ़ड़ा से नहीं दिमाग लाना है ठीक के दिमाग कैसे लगाना है कि वरी ओन के लैं तो वी जो है याने कि जो इसकी डिस्टैंस है अब्जेक्रिय डिस्टैंस है यह इमीज़की इसके डिस्टैंस तो एस मैं इसको एक concave lens के तरह देख हूं तो इमेज भी हैं यह object भी है ठीक है तो यह तो fix है ना concave lens के case में यह तो fix है कि यह left side में हो ना तो इसलिए होगे negative तो हमको यह दोनों चीज़े हैं अब हमको क्या निकालना है यू निकालना है और मैगनिफिकेशन भी निकालना है अब तो u कैसे निकालेगा अब यह formula यूज कर लेना जो था हमारा 1 upon f equals to 1 upon b minus 1 upon u अब इसमें जब तो values रखेगा ना तो यहां पर minus 10 है तो यहां पर तो ऐसे तो 1 upon minus 10 रखना ठीक है इस टाइप से 1 upon minus 10 minus 1 upon u equals to 1 upon minus 15 जब तू इस पूरे जहमिले को solve करेगा बहुत ईजी सा इसको solve करना तो add the end तेरे को मिलेगा कि 1 upon u equals to 1 upon minus 30 तो u हो जाएगा minus 30 अब यह बहुत अच्छा opportunity हमारे लिए चेक करने के लिए कि आंसर सही आए कि नहीं यू negative आगे इसका मतलब यह तो confirm है कि सही है क्यों सही है अगर यू positive आता है तो फिर तो पक्का गलत था तेरा अंसर क्योंकि भई object जो है वो इससाइड होई नहीं सकता कौन के concurrence के case में दोनों सेम साट होता है तो यह negative आए मतलब यह सही है ठीक है अब अगर magnification की बात कर ली M तो यह क्यों हो जाएगा मैं बता था M होता है V by U तो V by U अगर मैं कर दूँ इसका तो V यह था minus 10 upon minus 30 तो यह कट के हो जाएगा M equals to 1 by 3 ठीक है यह इतना ही तो किया के हमने हमको बस यह चीज़ गया देखने कि हम F U V M H I H O यह चीज़े जहां भी हमको मिल रहे है वहां लिख लो दो फॉर्मूले काम आएंगे इन्ही को थोड़ा घुमा फिरा के काम करना और कुछ भी नहीं होगा और सबसे करते इन अलों के क्यण अग्यों मेंगी सिसमें और मेंगनिफिकेशन का फॉर्मूल ही तो ही गजा होगे तो मताते कर देकि काम से केस मैं जो तो यह हो गया वाई यह हमारे नियुमेरिकल जिसके लिए हम इतना डरते है न वह इहां सौल हो गया एक कॉंसेट आखरी का बता है बस उसके बार चैप्टर खताम अब तेको चैप्टर में थोड़ा सा कन्फूजन अगर फील हो रहा हूं तो एंचीटी के वो टेबल देख सारे के सारे के सारे के से एक बार लिख ले तेरा काम खताम तू जीच जाएगा दुनिया पावर पाव चैप्टर खताम ठीक है अपनी एंसीटी ना वह भी आखरी में यही बता रहा है अब इसकी उनिट बता रहता हूं जैसे की फोकल लेंड की उनिट से सेंटीमेटर वे से पावर की उनिट तो की डायोक्टर ठीक है खताम बस इतना ही है अब एक शीज अगले चैप्टर में बड़ मैं से रहाने तो बिफे幸олодा हूं कि यह चेशमा जो होता है दूर का चेशमा एक पाप हूं ठीक है तो जो दूर का घॉन आएanstुमा जो होता है वो हमेशा कौने महीं तो मैं गवर ku कौनेघ erfolg bardzo ही जो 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 जनरली अगले लोग उता है जिनको पास का दिखाईने देत बस जो लास्ट लेक्चर था वो इसी लिए डिले हुआ और उसी के करण आने वाले जो लेक्चर से वो एक दो दिन आगे वाले डेट पर शिफ्ट हो गए क्योंकि उस देट पर I was not in the condition to record और अप्लोड लेक्चर लेकिन स्टिल मैंने उसका पार्ट टू जे वो अप्लोड कर दिय होगा जादा नहीं होगा बट मैं ट्राइ करूंगा कि इस मन्त के एंड तक जो हमारा यूमन आयतक का पॉर्शन आ वो कम्प्रीट कर दूं क्योंकि उसके बाद मैं काफी जादा पेस पकड़ने वाला हूँ तो बहुत सारी चीज़े और भी आने वाली है इसलिए जादा ड आय डोंट वांट तो पोस्टिंग अट दस नॉट वालिटी और जिसमें कॉंटेंट की कमी हूं लेकिन अट्राइ कि वीडियो में अप्लोड कर रहा हूं उसका कॉंटेंट काफी अच्छा हूं अच्छा हूं एंड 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 आपसे भी लोग सेफ हैं बस जैहिन वानने in the next one till then goodbye and take care